कि मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार कोरोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग तू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी जुकाम खांसी बुखार यह सारे नजाने क्या क्या होता है कि मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए कि साथियों कि यह बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यू दर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत कि संबली हुई स्थिति में है कि समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों नहीं भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया लेकिन हम यह भी देख रहे हैं कि जब से कि देश में कि अनलोक वन हुआ है कि व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जराब बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर बीच सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सत्रक्ता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है कि साथियों कि लॉकडाउन के दोरा कि पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब कि सरकारों को कि स्थानिय निकाई की संस्ताओं को कि देश के नागरीकों को कि फिर से उसी तरह की सत्रक्ता दिखाने की ज़रूरत है विशेश कर कंटेंड्मेंट जॉन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें अमें उन्हें तोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ति से काम करना चाहिए यह 130 करोड़ देश वाज़ों के जीवन की रक्षा करने का भ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच प्राथ्मिक न रही ऐसी स्थिति ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिबिल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हैं अमारा कोई गरीब भाई भैन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्का से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ति अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहर गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमें जमा करवाए गए इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में अठारा हजार करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगार अभ्यान तेज गति से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथ्यों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में दुबो दिया है वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दि गई यानि एक तरसे देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर गोश्णा करने जा रहा हूं साथियों हमारे यहां वर्षा रूतू के दोरां और उसके बां मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम पूपा है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे तो हारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरु को निवा है फिर श्यावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी जनेश्चतों से आएगी होनम होगा और आगे जाएं तो गाटी विवू है नवरात्री है दुजा पूजा है दशारा है दिपावली है छठी महिया की पूजा है तो हारों का ही समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते विए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाए यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस्त सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्यक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्वे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च पूपिए और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो यह करीब करीब कि देड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवशक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़कर के कहीं और जाते हैं किसी और राज्जे में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्रे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्नदेफान और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वजह से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाई तो निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुड़े से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडी शोसीद वन्चीद हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बरत्ते हुए एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे इसी संकल्प के साथ हम 130 करोड देश्वासियों को मिल जुल करके संकल्प के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्रांशना करता हूं आपके लिए भी प्रांशना करता हूं आपसे आंगरह भी करता हूं आप सभी स्वस्त रहिए दोग गज की दूरी का पालन करते रहिए गमशा फेस कवर मांस यह हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाग परवाही मत बरती इसी आगर इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं धन्यवाद बहुत कीजिए और मांस बफ्या लाग पिसाठा है एसी जागर परवाद पर लागर शुब कीजिए झाल वांस बिग्ड़ब कामना वहा हूं